कि नमस्कार ०ोस्तों आपके अपने YouTube चैनल में स्भाःट है दोस्तों दोस्तो आजम डिसकस करेंगे Bitcoin के बारे में पिछले एक महिने से जो bitcoin के price में जो उठापाटक चल रही है bitcoin का price down जा रहे है तो उसके बारे में विस्तार से हम discuss करेंगे कि bitcoin का जो price है वो dawn क्यो जा रहा है और इसके पीछे जो main card है वो क्या है ठीक है तो GirPacker की इस video को ध्यान पूर्य देखें आप तो आपको पता चल जाए कि बिटकोईन को डाउन होने के पिछे क्या कारण तो सबसे पहले है ETF ठीक है यहींटेफ का मतलब दोस्तों होता है एक्षेंज ट्रेडिंग फरंड जिस तरह से शेर मार्केटिंग होती है इंडिया में एनसी बिसे उस तरह से इस अजनसी ने क्या किया है SEC जो जैंसी है ETF की जो अप्लिकेशन है वह आलड़ी डाल रखी है और USA में जो बहुत बड़ी एक्षेंज है वह अपी इसको अपरूल करने रहे हैं तो आने वाले टाइम में इसको अपरूल करेंगे तो अभी इन्होंने किलिए लिखा है कि ETF की ज इसे रुपीज में जो ट्रेडिंग होती है उस तरह से काम करेगा आने वाले टाइम में ठीक है SEC के जो चेर्मेन है उसने क्रप्टो करन्स के बारे में बताया है जैसे ETF अपरूल हो जाएगा एक्सचेंज में जो जाने माने एक्षेंज है न्यूर्ट स्टोक एक्षेंज सी इमी से बी ओई और बिटकोईन बककट्स जो यह कमिंग एक्षेंज आने लग जाएंगे तो इसमें अगर एक्षेंज अपरूल होगा तो फर्स्ट एवर बिटकोई एक्षेंज टेडिड फंड होगा जो की हिस्टरी में पहले बार ऐसा हो जाएगा कि किसी एक्षेंज पे बिटकोईन का जो एक्षेंज टेडिंग फंड स्टार्ट हो जाएगर बिटकोईन का जो प्राइस है सिक्यूरिटी एक्षेंज एक्षेंजन कमिशन चेर्मेन है जो उन्होंने डिसकस किया कि आने वाले टाइम में एटेफ अपरूल होने के बाद इसमें लोगों को आएंधान ई कर सकते इस तरह से बीटेसी में कर सकते हैं और शको एंट्र करन्षेंज के माहिदा से और फिर वो टैकस आपको देना पड़ेगा ठीक है तो उसके दाएरे में अभी इसको लेकर के आ रहे हैं जैसा कि निच टूग एक्षेंज और नशाद ये जो दो एक्षेंज है काफी बड़ी है इन्होंने अभी काफी दिन से सर्विलेंस चल रहा है मार्केटिंग के बारे में स्टेटजी बना रहे हैं इसको अप्रूल कराने के लिए इन्होंने एक अप्लिकेशन डाल ले थी वो ट्रंडाउन हो गे थी अभी दुबारा से वो एक्षेंज डिन फंड अगर एक बर अप्रू हो गया थैक्षेंज के उपर बिटकोईन का जो ट्रेडिंग है वो स्टार्ट हो गया एक परकार से कुमूलेटी शेयर्स की तरह है तो इसका जो प्राइस ट्रेडिंग है वो आप सोच सकते हैं कि एटीफ अप्रूल होने के ब एक्षेंज है बड़ी बड़ी बिटकोईन बाई करके रख लेंगे और जैसे एटीफ अप्रूल होगा कुछ कोईन बेस जैमिनी बिटगो लेजर ये बड़ी बड़ी क्रिप्टो करन्सी की कंपनिया है जो की काम कर रही है और सबी कंपनियों का हाथ है बीटीसी का जो रे बीटीसी का जो प्राइस डाउन जा रहा है डाउन करवाया जा रहा है ये भी बहुत बड़ी बात है ठीक है अभी नेक्स जो बिटकोईन का डाउन जाने का प्राइस है बिटकोईन का एस फोरक बिटकोईन दो बागों में बढ़ चुका है और इसको जो क्रेग राइट न लो को गया पार्ट में डिवैड हो गया है और जो माइनग और बिटकोईन की थी जतने जितने ज secret American ते वो सारे लिए हैं तो बिटकोइन की माइनिंग की अभी जो स्पीड है वोग आफिशल हो हो है जो है वह चल रहा है भी और बिटकोइन के चुछ के ज़त फॉरक होएं पहले हैं जितनी वी ज करने लगे हैं उन्हें के माइनिंग डह इसलो अभी ठीक है तो इननोंग clear cut mention कर रखा Twitter के account पे if you switch to mine BCS we may need to fund this with BTC and if you sell USD then think BTC market has no rooms BTC to 1000 does not face me यानि कि BTC को ये बोल रहे है एक जाड डालर तक क्यों हो जाएगा क्योंकि गर Bitcoin को कोई mining करने वाला नहीं होगा Bitcoin की हैस पाउर डाउन हो जाएगी तो रेट भी जाएज जाएज बात है डाउन हो जाएगा वहां से जो डोलर निकल के Bitcoin कैस के फॉर्क में चला गया है और जो हैस पाउर चले गई वहां से और जितने माइनर से वो शिफ्ट कर गए है Bitcoin कैस की तरफ इस वजह से भी बीटी से का जो प्राइस वो डाउन होने के काफी चांसिस है और इस वजह से भी बीटी से का जो प्राइस हो डाउन हो रहा है ठीक है तो नेक्स्ट इसमें यहीं बताया गया है कि जो न्यूज है और जो आप रिश्यों देख रहे है Bitcoin कैस का कि जो हैस पाउर इतने ज्यादा दिखा रखी किस तरह से डिवाइड हो रखी है Bitcoin कैस की इसमें बताया गया है तो आने वाले टाइम में अभी जैसे जैसे बीटी से का प्राइस डाउन हो जाएगा डोलर से से निकल के Bitcoin कैस में जो चला गया ह तो वह भी बहुत बड़ा रीजिन है Bitcoin बककट बककट का नाम आपने बहुत सुना होगा कि बककट का है बिसिकली बककट का है कि New York Stock Exchange ने अनौंस किया है कि वह एक बककट एक्सेंज लांच करने वाल बककट बिसिकली एक एक्सेंज का नाम है जो कि New York Stock Exchange के दोरा funded होगी और वह इसको लांच कर रहे हैं January के आसपस next year याने कि first half of 2019 तो जो रिपोर्ट आई है वो बिस नौंबर को लांच होने वाला था लेकिन होने बिटकोइन फ्यूचर टेडिंग का जो प्लेट फरम लांच कर रहे हैं बककट एक्सेंज के दुवारा वो पोस्ट पॉन हो गया 24 ज यह चाहती है कि 5-10 लाग BTC जैसे रेट डाउन जाएगा यह बड़ी मात्रा में BTC को बाई कर लेंगे और एक्चेंज पर टेडिंग करेंगे फिर रेट एक तमसे हाई जाएगा तो यह के बार बिटकोइन के जो मार्केट है वो मैनिपलेशन करवाई जाती है और इसका जो लांच करने जा रही हैं दूसरा एटीफ अफरोल होने वाला हैं नेक्स्ट येर तीसरा बिटकोइन कैस का फॉर्ग जैसे कॉमडरेटी फूचर टेडिंग का जो कमिशन है वो यह लांच करने जा रहे जिस तरह से काम करेगा तो इसके रूपर एक भी तैयर की जा रही है न इंटर कनवर्ट रहेगा तो 24 जनुरी का डेट दिया है इन्होंने अभी बिटकोइन बकट को लांच करने का ठीक है और नियुए एक स्टोक एक्सेंजन अभी यह बोला है कि मार्केट अभी खराब नहीं है बिटकोइन यहां पर स्टे करेगा और जो बोटम है अगर 3000 डोल का ब्रेक कर दिया तो उसका जो डाउन फाइल है वो डाई जार दोजार पंदरा सो लास्ट बोला है 780 780 का लास्ट प्रेडक्शन है इफ बिटकोइन ने 3000 डोलर का जो बैरियर है वो पार कर दिया तो ठीक है अगर 3000 से निच्छ डाउन आ गया तो उसके बाद मार्केट यह काफी हद तक तूटेगा तो यह